नमस्कार साथियों, आप सही का स्वागत है आपके अपने चैनल INDOLIYA G में। तो दोस्तों clerical aptitude की क्लास आपको डेली मिल रही है, तो उसी को आगे बढ़ाते हुए दोस्तों आज हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। तो आपको इन सभी का आंसर देना है दोस्तों, और अपना कमेंट में स्कोर ज़रूर बताना है कि आपका स्कोर आज क्या रहा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन दोस्तों दोनों लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। तो पढ़ते हैं हम। नीचे प्रत्येक प्रश्न में पांच शब्द दिए गए हैं, इन सभी को शब्दकोश की तरह वर्णमाला के अनुसार लगाया जाए तो इनमें से कौन सा तीसरे स्थान पर आएगा। इंग्लिश में पढ़ें। In which question below are given five words, if all these are arranged alphabetically like a dictionary, which of the following will come at the third position. यानी दोस्तों तीसरे नंबर पर इनमें से हमको बताना है ये जो दिए हुए हैं। तो दोस्तों देखते हैं, पहला लेटर क्या है, एस। पहला एस, इसमें भी एस। दोस्तों सभी में एस दिए हुए हैं। तो हमने आपको बताया कि जब भी सेम लेटर हो तो उनमें कंपैरिजन नहीं कर पाते। तो दोस्तों इससे आगे चलेंगे, तो इससे आगे क्या है, ए, यहाँ पर है ए, फिर यहाँ पर क्या है दोस्तों एच, और यहाँ पर क्या है आई, और यहाँ पर क्या है एच, और फिर क्या है एच। तो अब दोस्तों यहाँ पर हम देखें तो सबसे पहले कौन सा आएगा, तो ए वाला आएगा, तो यानी कि ये तो हट गया, तो पहले नंबर पर तो दोस्तों ये आ गया। फिर दूसरे नंबर पर क्या आएगा दोस्तों, एच आएगा। तो एच के कितने हैं, तीन हैं। एच के कितने, तीन। तो दोस्तों अब एच वालों में हम कंपैरिजन कर लेते हैं। तो यहाँ पर एच वाला ये दूसरा है और एच वाला ये डी और ई है। तो अब इनमें हम देखेंगे तो एच के बाद यहाँ पर क्या है ए, और यहाँ पर एच के बाद क्या वाई, और यहाँ पर एच के बाद क्या ओ। अब दोस्तों देखते हैं यहाँ पर ए वाई ओ में सबसे पहले कौन सा आएगा, तो ए वाला आएगा, यानी ये दूसरे नंबर पे आ जाएगा, तो ए हट गया। अब वाई और ओ में कौन सा आएगा, तो ओ वाला आएगा। तो दोस्तों तीसरे नंबर पर फिर हमारा ऑप्शन ई आएगा, ऑप्शन ई। सो हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अब दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है, नीचे प्रत्येक प्रश्न में पांच शब्द दिए गए हैं, इन सभी को शब्दकोश की तरह वर्णमाला के अनुसार लगाया जाए तो इनमें से कौन सा तीसरे स्थान पर आएगा। तो दोस्तों इसमें भी आपको देखना है, तो एल, यहाँ पर भी एल, यहाँ पर भी एल, और यहाँ पर भी यहाँ पर, यानी सब में दोस्तों एल दिया हुआ है। पहला वाला जो वर्ड है दोस्तों, पहला वाला जो लेटर है वो सभी में सेम दिया हुआ है। अब उससे आगे चलते हैं, तो उससे आगे यहाँ पर क्या है ए, फिर यहाँ पर क्या है आई, फिर यहाँ पर क्या है ओ, यहाँ पर क्या है आई, और यहाँ पर क्या है ए। दोस्तों अब इसमें सबसे पहले कौन सा आ जाएगा, तो ए वाला। तो ए वाले दो हैं, तो हमको दोस्तों ये नहीं पता करना कि पहले कौन सा आएगा ए में, लेकिन पहले दूसरे नंबर पर ये आ जाएंगे, यानी कि ये और ये, तो हमारे दो हट गए। अब दोस्तों आई पहले आता है कि ओ, तो आप कहेंगे पहले आता है आई, तो आई के भी दो हैं, कौन सा है, एक बी वाला है और एक डी वाला है। तो इन दोनों में कंपैरिजन कर ले, जो पहले आ जाएगा वही हमारा तीसरे नंबर पर होगा। तो दोस्तों आई के बाद क्या है यहाँ पर टी और यहाँ पर क्या है सी, तो सी पहले आता है कि टी, तो सी पहले आता है, तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों चलते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अब क्वेश्चन दिया हुआ है कि the news given in each question below is to be classified into the following areas, यानी नीचे प्रत्येक प्रश्न में दी गई खबर को निम्नलिखित क्षेत्रों में वर्गीकृत करना है। दोस्तों खबर है ऑस्ट्रेलियन ओपन के सेमीफाइनल में पहुँचने के लिए भारतीयों ने अपने प्रतिपक्षी रशियनों को हराया। दोस्तों ये जो न्यूज है ये आपको किसमें इसको वर्गीकृत करेंगे, आप इस न्यूज को किस कैटेगरी में रखेंगे? तो विज्ञान और प्रौद्योगिकी, राजनीति, खेलकूद, सामाजिक मसले, पर्यावरण। दोस्तों इसमें खेल की बात हो रही है, ऑस्ट्रेलियन ओपन जो टेनिस का दोस्तों होता है खेल, उसी की बात हो रही है, तो इसमें ऑप्शन सी दोस्तों खेलकूद हो जाएगा। तो अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों क्वेश्चन है कि पास की फैक्ट्रियों से प्रदूषकों के बढ़े हुए स्तर के कारण शहर में अस्थमा के केसों की अत्यधिक वृद्धि हुई है। The increase level of pollutant from nearby factories have led to a huge increase in asthma case in the city. दोस्तों अब ये किसमें आएगा? विज्ञान और प्रौद्योगिकी, राजनीति, खेलकूद, सामाजिक मसले, पर्यावरण। दोस्तों फैक्ट्री के कारण प्रदूषण हो रहा है तो उसी की बात है। तो दोस्तों ये पर्यावरण से संबंधित है, यानी ऑप्शन ई इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाए। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अब दोस्तों ये क्वेश्चन दिया हुआ, नीचे प्रत्येक प्रश्न के अक्षर समूह को निम्नलिखित कोणों में कोटबद्ध करना है। तो दोस्तों अब आपको ये कोड दिए हुए हैं, अब इसका कोड बताना है। तो पी का कोड क्या है? फोर, तो फोर हो जाएगा पी का कोड। डी का कोड क्या है दोस्तों? सिक्स, तो फोर के बाद सिक्स। अब एस का कोड क्या हो जाएगा? टू, तो ये टू हो गया। अब यहाँ पर दोस्तों एच का कोड क्या हो जाएगा? फाइव, तो फाइव हो गया। और ई का कोड क्या है? थ्री, तो यहाँ पर थ्री हो गया। और टी का कोड क्या है दोस्तों? सेवन, तो यहाँ सेवन हो गया। तो four six two five three seven देखें इसमें, तो ऑप्शन ए देखते हैं दोस्तों, four six two three five है दोस्तों, तो ये कैंसिल हो गया। ऑप्शन बी देखते हैं, four six two five three seven, बिल्कुल सही है दोस्तों, ऑप्शन बी में हमको आंसर अपना मिल गया है। तो चलते हैं दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अब ये क्वेश्चन दिया हुआ है, अब आपको इसमें बताना है। तो S I D T X E का कोड बताना है। तो एस, एस का क्या है दोस्तों? दो, आई का कितना है? नौ, डी का क्या है? छः, टी का क्या है सात, और एक्स का क्या है जीरो, एक्स का क्या है दोस्तों जीरो, और ई का क्या है थ्री। तो अब आपको देखना है यहाँ पर टू नाइन, तो टू सिक्स है ये कैंसिल दोस्तों, टू सिक्स ये भी कैंसिल। अब ऑप्शन बी देखते हैं, टू नाइन सिक्स थ्री है दोस्तों, यहाँ पर सेवन होना चाहिए, तो ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, अब दोस्तों इसका कोड बताना है हमको। दोस्तों अब इसका कोड बताना है हमको, तो बताते हैं फाइव, फाइव का कोड क्या है दोस्तों एच, तो एच हो जाएगा। जीरो का कोड क्या है, तो जीरो का कोड हो जाएगा एक्स, जीरो का कोड क्या है एक्स। टू का कोड दोस्तों क्या है एस। अब वन का कोड क्या है, तो वन का कोड हो जाएगा क्यू, और थ्री का कोड क्या है, तो थ्री का कोड यहाँ पर ई हो जाएगा दोस्तों, और फोर का कोड क्या है तो पी, क्या हो जाएगा पी। अब हमको देखना है कि X H X S Q E P किसमें है, तो एच एस दिया हुआ है दोस्तों, एक्स होना चाहिए यहाँ पर, H H X S Q E P, तो दोस्तों ऑप्शन बी में ही हमको राइट आंसर मिल रहा है। और चेक कर लेते हैं, इसमें H X Q P E है दोस्तों, ई पी होना चाहिए, ये गलत है। यहाँ पर दोस्तों ओ दिया हुआ है तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब ये क्वेश्चन दिया हुआ है कि ये दोस्तों इसका सेम एकदम हुआ हुआ इन ऑप्शन में आपको बताना है किसमें दिया हुआ है। तो देखते हैं Vasco V A S C O, तो इसकी स्पेलिंग चेक करते हैं दोस्तों, V A S C O बिल्कुल सही है। इसमें देखते हैं V A S C O बिल्कुल सही है, इसमें दोस्तों गलत है, तो ऑप्शन सी हमारा गलत हो जाएगा और सभी में दोस्तों एकदम सही दी हुई है। अब दोस्तों डी ए गेम, तो डी ए गेम बिल्कुल सही है दोस्तों, डी ए गेम बिल्कुल सही है, डी ए गेम बिल्कुल सही है। अब आ जाती है दोस्तों यहाँ पर दिसंबर नाइनटीन, तो दिसंबर नाइनटीन एकदम ठीक है, दिसंबर नाइनटीन बिल्कुल सही है दोस्तों, दिसंबर सेवनटीन है तो ये वाला हमारा कैंसिल हो जाएगा। तो अब नाइनटीन एट्टी नाइन देखते हैं, तो ये एट्टीन एट्टी नाइन है दोस्तों, तो ये भी गलत, तो यानी कि ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन बी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अब क्वेश्चन में दोस्तों ये जो लिखा हुआ है ये हमको इन ऑप्शनों में देखना है कि किसमें दिया हुआ है। तो देखते हैं कोल्हापुरम, तो कोल्हापुरम देखें दोस्तों तो इसमें स्पेलिंग एकदम ठीक है, K O H L A P U R A M बिल्कुल सही है दोस्तों। अब यहाँ पर देखें तो यहाँ पर गलत है, के के बाद दोस्तों यहाँ पर ए दिया हुआ है, ओ होना चाहिए। कोल्हापुरम दोस्तों ये ठीक है, कोल्हापुरम ये भी ठीक है। तो अब दोस्तों जनवरी की स्पेलिंग यहाँ पर देखें क्या दी हुई है, J A N V E R Y, तो J A N V E R Y बिल्कुल सही है, J A N B E R Y बिल्कुल सही है, J A N B E R Y बिल्कुल सही है। अब यहाँ पर दोस्तों 19, तो यहाँ पर भी 19, यहाँ पर 29, तो ये गलत, यहाँ पर 19 बिल्कुल सही है। अब 1990, 1990 दोस्तों ये रहा, यानी ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर 1996 दिया हुआ है तो ये हमारा गलत हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अब ये क्वेश्चन है कि नीचे के प्रत्येक प्रश्न में चार नाम या शब्द दिए गए हैं, आपको उनमें से अंग्रेजी वर्णमाला के आधार पर द्वितीय स्थान पर आने वाला नाम या शब्द छांटना है। In each of the following questions four names और words are given, you have to sort out the name और word that comes second among them based on the English alphabet. तो अब दोस्तों आपको बताना है दूसरे नंबर पर कौन सा आएगा, डिक्शनरी के अकॉर्डिंग हम अरेंज करें तो। तो इसमें देखते हैं डी ओ, डी ओ और डी ओ, डी ओ सभी में सेम है दोस्तों, डी ओ तक हम चेक नहीं कर पाए। उससे आगे चलेंगे तो यहाँ पर क्या मिल रहा है हमको यू, यहाँ पर क्या मिल रहा है डब्लू, यहाँ पर क्या मिल रहा है डब्लू और यहाँ पर क्या मिल रहा है यू। दोस्तों पहले यू आता है कि डब्लू, तो पहले आता है यू। तो यू वालों में दोस्तों हम चेक कर लेते हैं, तो यू के बाद यहाँ पर क्या है वी और यहाँ पर क्या है एस। तो अब दोस्तों बी पहले आएगा कि एस, तो आप कहेंगे बी पहले आता है, तो पहले नंबर पर तो दोस्तों ये हो जाएगा, दूसरे पर कौन सा हो जाएगा ये, तो दूसरा वाला ही तो हमको बताना है, तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब दोस्तों इसमें भी हमको दूसरे नंबर का ही बताना है, तो F R, F R, F R और एफ आर। तो दोस्तों एफ आर तक हमारा एकदम सेम है सही में। तो अब हम इससे आगे चेक करेंगे तो यहाँ पर क्या है ओ, यहाँ पर क्या है आई, यहाँ पर आई और यहाँ पर आई। तो दोस्तों अब ओ पहले आता है आई, तो आई पहले आती है, तो आई इन तीनों में दिया हुआ है। तो अब इससे आगे चलेंगे तो यहाँ पर क्या है एस, यहाँ पर क्या है एन और यहाँ पर क्या है जी। तो पहले कौन सा आएगा एस एन जी में से, तो जी पहले आएगा। दोस्तों जी वाला तो हमारा फिर होगा नहीं आंसर, जी वाला, क्योंकि ये पहले पे ही आ गया। तो दूसरे पर कौन सा आएगा एन वाला, तो एन वाला कौन सा हो जाएगा ऑप्शन सी दोस्तों इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अब दोस्तों ये क्वेश्चन दिया हुआ है, तो ये भी इसमें भी दोस्तों आपको द्वितीय स्थान पर बताना है, सेकंड प्लेस पर। तो जे यू, तो दोस्तों जे यू हम देखें तो सभी में सेम दिया हुआ है। तो अब हम इससे आगे चलेंगे तो यहाँ पर क्या है डी, यहाँ पर क्या है जी, यहाँ पर क्या है वी और यहाँ पर क्या है के। तो अब इन सब में सबसे पहले क्या आएगा तो बी आएगा। तो बी वाला दोस्तों कौन सा हो जाएगा तीसरा वाला, तो ये हमारा नहीं होगा। अब इसके बाद दोस्तों कौन सा डी आएगा, तो यही दूसरे नंबर पर आ जाएगा जजमेंट, ये हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर आपके ये क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाते हैं। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताएं, और दोस्तों अपना स्कोर ज़रूर बताएं कमेंट में, और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। Thank you, all the best.